इस बार धन तेरस 21 और 22 दोनों दिन ही मनाया जाएगा 22-10-2022 को दिन शनिवार के दिन पढ़ने से कुछ दिन किसी परकार की धातू ना ले अन्य था घर में कोई नुकसान हो सकता है धन की कमी हो सकती है वस्तु अपने घर में लेके आए कोई भी समान 21-10-2022 को शनिवार के दिन करें एक छोटा सा उपाय शनिवार के दिन आप अपने घर में चोव मुखी दिया जलाएं और शमी का एक पोधा लेकर आएं सुबह 8 बजे से लेके प्रातह साढ़े 11 बजे तक कोई भी शुब कारें न करें संध्या के पांच बजे से लेके रात्री 8 बजे के बीच में शुब मुहरत है इस मुहरत में एक जाडु घर में लेके आएं और प्रातह दिन में अपने पुराने जाडु को घर से बिदा कर संध्या के समय एक जारू लेके आएं और उसकी पूजा अर्चना करें साथ ही एक शमी का पौधा लाएं तो आप देखेंगे कि आपके घर में चारों दिशाओं से धनकी वश्या हो रही है एक तो मनी प्लांट का पौधा शुक्रवार के दिन लगाएंगे और शमी का पौध शनीवार के दिन अपने घर में लाएं चोव मुखी दिया जलाएं पूजा पाट करें और घर में सुक शांती सम्रिद्धी का वास होगा इस बार 21 और 22 दोनों दिन ही धन तेरस मनाया जाएगा आपके घर में सुक शांती सम्रिद्धी का वास हो यह चोटा सा उपाए आपक जिन्दगी बदल देगा